अगला जो टॉपिक है वो है cutting of a bar magnet. अगर आप bar Magnet को बीच में से कट करते हो, या तो लेंथ के परपेंडिकुलर कट करते हो या लेंथ के अलोंग कट करते हो, तो उन दोनों ही कंडीशन में जो bar Magnet है उसकी पोल स्ट्रेंथ पे क्या फर्क पड़ेगा और उसके Magnetic Dipole Moment पे क्या फर्क पड़ेगा, ये दो चीजें हम कैलकुलेट करके देखेंगे। ठीक है, सपोज करो ये कोई bar Magnet अपने पास है, ये जो bar Magnet है इसकी पोल स्ट्रेंथ है स्मॉल एम और इसके दोनों पोल्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो है टू एल। ये हमने एज्यूम कर लिया। ठीक है, अब पहला केस ले रहा हूं मैं, कैसे कट कर रहे हैं इसको, इस लेंथ के परपेंडिकुलर बीच में से काट देंगे। ठीक है, अच्छा पहले इसका Magnetic Dipole Moment बता दो कितना होगा, pole strength multiply by distance between the poles. ठीक है, अच्छा तो इसको हमने क्या किया, बीच में से ऐसे काट दिया तो इसके दो टुकड़े हो जाएंगे, एक टुकड़ा ये होगा, एक टुकड़ा ये हो गया। दोनों टुकड़ों का, दोनों टुकड़ों का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? क्रॉस सेक्शनल एरिया किसको बोलते हैं? क्रॉस सेक्शनल एरिया, ये वाला जो एरिया है इसको तो बीच में से काटा है वैसे लेंथ के परपेंडिकुलर, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया चेंज हो गया उतना ही रहेगा, सेम रहेगा, है ना। ये जो पोल स्ट्रेंथ होती है ये इस क्रॉस सेक्शनल एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। किसी भी bar Magnet की जो पोल स्ट्रेंथ है वो उसके क्रॉस सेक्शनल एरिया के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अगर यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया मान लो ए है तो यहाँ पे भी ए होगा, यहाँ पे भी ए ही होगा। तो क्या क्रॉस सेक्शनल एरिया चेंज हो रहा है? नहीं हो रहा। इसका मतलब पोल स्ट्रेंथ चेंज होगी क्या? नहीं होगी। पोल स्ट्रेंथ कब चेंज होती? जब क्रॉस सेक्शनल एरिया चेंज होता। इसका मतलब ये जो टुकड़े हैं इनकी पोल स्ट्रेंथ स्मॉल एम ही रहेगी। अब इन टुकड़ों में नॉर्थ पोल किधर होगा, साउथ पोल किधर होगा? तो जैसे इसको बीच में से काटा था तो इधर नॉर्थ पोल था, अभी भी नॉर्थ पोल ही रहेगा, बस यहाँ पे एक साउथ पोल डेवलप हो जाएगा। दूसरा वाला टुकड़ा है उसमें इधर साउथ पोल था तो इधर क्या डेवलप हो जाना चाहिए, नॉर्थ पोल, क्योंकि मोनोपोल कभी भी एग्जिस्ट नहीं करते। मैग्नेट के कितने भी टुकड़े कर दो, उसको तोड़ तोड़ के चाहे पीस के उसका चूर्ण बना दो, क्या बना दो, हाँ चूर्ण, तो कितना भी उसके टुकड़े कर दो, कितना भी उसको बारीक कर दो, हर एक जो टुकड़ा होगा वो एक कंप्लीट bar Magnet ही होगा, कंप्लीट, उसमें दोनों पोल हमेशा एक साथ एग्जिस्ट करेंगे। ये कभी नहीं होगा कि उसमें मोनोपोल एग्जिस्ट कर रहे हैं, मोनोपोल कभी भी एग्जिस्ट नहीं करते। नॉर्थ पोल है तो साउथ पोल अपने आप डेवलप हो जाएगा। ठीक है जी। अच्छा यहाँ पे लेंथ पे क्या फर्क पड़ा, पहले लेंथ टू एल थी, अब लेंथ कितनी होगी, अब होगी एल, इस वाले टुकड़े की लेंथ भी एल। Magnetic Dipole Moment का फॉर्मूला क्या होता है? Pole strength multiply by distance between the poles, जो कि अब एल हो चुकी है। तो अब जो Magnetic Dipole Moment है उसको मैं एम डैश बोल देता हूं। तो एम डैश पहले की कंपैरिजन में क्या होगा? हाफ होगा। देखो पहले था एम कितना था, Magnetic Dipole Moment कितना था, एम इंटू टू एल, अब कितना है एम इंटू एल, तो पहले से हाफ हो गया ना। तो Magnetic Dipole Moment क्या हो जाता है? हाफ हो जाता है। ठीक है, जब भी आप मैग्नेट को बीच में से काटोगे तो इसका जो Magnetic Dipole Moment है वो क्या हो जाएगा? पहले से हाफ हो जाएगा। ये चीज समझ में आ गई। और इसकी पोल स्ट्रेंथ सेम रहेगी, पोल स्ट्रेंथ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ लेंथ कम होने से क्या हुआ, इसका जो Magnetic Dipole Moment है वो हाफ हो गया। सेकंड केस लेते हैं। अब मान लो कि इस bar Magnet को आप लेंथ के अलोंग काट देते हो। कैसे काट देते हो? लेंथ के अलोंग काटते हो इस बार। तो लेंथ के अलोंग अगर इसके इसको कट करोगे तो इसके दो पतले पतले टुकड़े हो जाएंगे इस तरीके से। पहला टुकड़ा ये है, ठीक है, इसमें इधर नॉर्थ पोल रहेगा, ये साउथ पोल। दूसरा टुकड़ा ये होगा इसका, दो पतले पतले टुकड़े हो गए। दोनों टुकड़ों की लेंथ क्या रहेगी? सेम रहेगी, एल के बराबर ही रहेगी, मतलब दोनों टुकड़े एल लेंथ के ही होंगे, सॉरी टू एल लेंथ के ही होंगे। पहले लेंथ bar Magnet की कितनी थी? टू एल, इन दोनों टुकड़ों की लेंथ भी क्या होगी? टू एल और टू एल के बराबर ही होगी। पोल स्ट्रेंथ पे क्या फर्क पड़ेगा? हमने देखा पहले इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ए था, लेकिन बीच में से अगर इसको काटोगे तो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होगा? हाफ हो जाएगा, है ना। तो इसकी जो पोल स्ट्रेंथ है वो भी क्या हो जाएगी? हाफ हो जाएगी। दोनों पोल्स की जो स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाती है? हाफ हो जाती है, क्योंकि वो क्रॉस सेक्शनल एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अगर क्रॉस सेक्शनल एरिया घटेगा तो पोल स्ट्रेंथ भी घटेगी, ठीक है ना। अब जो इसका Magnetic Dipole Moment है हर एक टुकड़े का वो कितना होगा? तो पोल स्ट्रेंथ हो चुकी है एम बाई टू, लेंथ अभी भी टू एल है, सॉल्व करोगे तो ये एम इंटू एल आएगा, मतलब पहले से इसका Magnetic Dipole Moment कितना आएगा? हाफ आएगा, यानी कि एम बाई टू आएगा। दूसरे वाले टुकड़े का भी इतना ही आएगा। इसका मतलब ये है कि जैसे ही आप bar Magnet को लेंथ के अलोंग काटते हो, कैसे काटते हो? लेंथ के अलोंग, तो उसकी पोल स्ट्रेंथ तो आधी हो जाएगी, लेकिन, लेकिन उसका जो Magnetic Dipole Moment है वो भी चेंज होगा साथ में, और वो भी कितना हो जाएगा? पहले से हाफ हो जाएगा। तो एक चीज आप नोटिस करो कि जो bar Magnet है उसको लेंथ के परपेंडिकुलर काटो या लेंथ के अलोंग काटो, Magnetic Dipole Moment तो हाफ ही हो रहा है दोनों कंडीशन में, लेकिन अगर लेंथ के परपेंडिकुलर काटोगे तो पोल स्ट्रेंथ सेम रह जाएगी, बस लेंथ छोटी हो जाएगी। और लेंथ के अलोंग काटोगे तो लेंथ सेम रह जाएगी, पोल स्ट्रेंथ आधी हो जाएगी। ये चीज याद रखनी है। पोल स्ट्रेंथ किस पे डिपेंड करती है, लिख भी देते हैं इधर, pole strength cross sectional area के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा bar Magnet का उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी पोल स्ट्रेंथ।